नमस्कार दोस्तों, आप सभी का फिर से एक बार हार्दिक अभिनंदन है, स्वागत है। मेरा नाम इंजीनियर मुकेश कुमार झा है और आप देख रहे हैं वास्तु विज्ञान एवं भवन निर्माण। नैऋत्य कोण, नैऋत्य कोण के kitchen के बारे में आज हम लोग चर्चा करने वाले हैं। क्या South West का kitchen शुभ फलदायी है या अशुभ फलदायी है? अशुभ फलदायी है तो ये कैसे अशुभ फलदायी है और इसका vastu remedy बिना तोड़फोड़ किए कैसे करें, तो वीडियो में बने रहिए। हम लोग चलिए वीडियो शुरू करते हैं। सबसे पहले देख लेते हैं vastu में नैऋत्य कोण का क्या महत्व है और क्या प्रभाव है। नैऋत्य कोण यानी कि दक्षिण पश्चिम का कॉर्नर, जिसमें कि सूर्यदेव की दोपहर की बाद की रोशनी या ऊर्जा मिलती है, क्योंकि उत्तरी गोलार्ध, अभी हम लोग उत्तरी गोलार्ध की बात कर रहे हैं जिसमें पृथ्वी में भारत, नेपाल जैसे देश आते हैं, में सूर्यदेव पूर्व में उदित होकर दक्षिण होते हुए पश्चिम में अस्त हो जाते हैं। तो दोपहर के बाद में इंफ्रारेड रहता है, क्योंकि हम जो कि हमारे लिए अच्छा नहीं माना जाता है। उत्तर से आने वाली मैग्नेटिक चुंबकीय सकारात्मक ऊर्जा यहाँ आकर जमा होती है, संचय होती है, इसलिए ये जगह ऊर्जा या धन का स्टोरेज स्थल भी कहलाता है। इसलिए ये स्थल लोग बोलते हैं थोड़ा ऊंचा बना लीजिए। हम लोग सभी जानते हैं कि मैग्नेटिक रे उत्तर से दक्षिण में आती है और हमारे घर में यहाँ नैऋत्य कोने में स्टोर होने लगती है। तो नैऋत्य कोने में सबसे ज्यादा एनर्जी यहाँ पर स्टोर होता है, संचय होता है, जमा हो जाता है। ये स्थान राहु, केतु और पृथ्वी का स्थान है, जो कि मैंने ऑलरेडी बेडरूम के कड़ी में डिस्कस किया हुआ है। इस कारण vastu में ये भारी स्थान माना जाता है, क्योंकि हम लोग सभी जानते हैं कि पृथ्वी जो है भारी तत्व है और उसके गुरुत्वाकर्षण का हमारे जीवन में बहुत प्रभाव पड़ता है। इसलिए घर के कहा जाता है कि घर के मुखिया को अपना बेडरूम यहीं बनाना चाहिए। इस स्थान पर अगर रसोई घर या kitchen होता है तो यहाँ पर बहुत ज्यादा जो मैग्नेटिक एनर्जी संचय हुए रहता है, वो गैस स्टोव के जलने से वो पॉजिटिव एनर्जी खत्म हो जाता है, जिसके घर में घर के लोगों पर प्रतिकूल प्रभाव पड़ सकता है। प्रतिकूल प्रभाव कैसे पड़ेगा? यहाँ पर अगर kitchen है और रसोई करने वाली महिलाएं हैं तो उनको मैग्नेटिक एनर्जी बहुत ज्यादा मिलेगा, जिसके वैसे क्या होगा कि रेगुलर यहाँ रसोई करने से उनको मैग्नेटिक एनर्जी ज्यादा मिलने से उनको शारीरिक दर्द रहेगा, एरियो में दर्द रहेगा, पेट का प्रॉब्लम हो सकता है, गर्भाशय का प्रॉब्लम हो सकता है उनको उनको। और दूसरा प्रॉब्लम ये हो सकता है कि उनको इतनी ज्यादा एनर्जी मिलने से क्या है कि उनमें एक एग्रेशन हो जाएगा। घर घर में अगर सास बहू दोनों इसमें अगर रसोई कर रही हैं तो दोनों में एग्रेशन हो जाएगा, दोनों अपने अपने पति को अप, अपने अपने पति को डोमिनेट करना चाहेंगी। इससे क्या होगा, घर के टूटने का भी आशंका है। तो इसलिए नैऋत्य कोने में अगर kitchen है तो इसका vastu dosh जो है निवारण कर लेना चाहिए, जो कि मैं इस video में बताने वाला हूं। तो video में दोस्तों बने रहिए। तो आगे हम लोग बढ़ते हैं। सबसे पहले देख लेते हैं कि नैऋत्य कोण रसोई घर में vastu dosh निवारण के लिए गैस स्टोव या सिंक कहाँ पर होना चाहिए। तो मान लिया जाए ये हमारा kitchen है जिसका नक्शा खींचा हुआ है, चारों दिशाएं जो है दी हुई हैं। तो सबसे पहले हम लोग को क्या करना चाहिए, पीले रंग का स्लैब लगाइए। गैस अगर स्लैब ऑलरेडी लगा हुआ है, हम लोग किराए के मकान में रहते हैं, तो दो फीट बाय दो फीट का एक पीला स्टोन ले आइए बाजार से और अपने गैस स्टोव के नीचे लगा, लगा दीजिए। लेकिन अगर पूरा स्लैब मान लिया जाए इस तरीके का स्लैब लगा हुआ है तो आपको पूरा स्लैब ग्रेनाइट का पीले रंग का लगाना चाहिए। गैस स्टोव दक्षिण पूर्व में रखिए। अगर नैऋत्य कोण का kitchen है तो दक्षिण पूर्व में रखिए, सिलेंडर भी दक्षिण में रखिए। इस तरीके से जो है आप रखिए दक्षिण पूर्व यानी कि आग्नेय कोण, नैऋत्य कोने के आग्नेय कोण में आपको गैस स्टोव जलाना चाहिए। स्टोरेज दक्षिण या दक्षिण पश्चिम में आप रख सकते हैं। fridge आप दक्षिण या दक्षिण पूर्व में रख सकते हैं। सिंक पानी का स्टोरेज वाटर फिल्टर उत्तर या उत्तर पूर्व में ही होना चाहिए। उत्तर की दिशा जो है तो जल तत्व की दिशा है और दक्षिण पश्चिम के रसोई में यानी कि नैऋत्य कोने की रसोई में आप कम से कम पानी इस्तेमाल करें, क्योंकि यहाँ पर जो है ये भारी तत्व है, पानी से जो है आपका पैसा बहेगा, तो पानी का कम से कम इस्तेमाल करें। हो सके तो यहाँ सिंक रखें और इस वाटर फिल्टर को कहीं और शिफ्ट कर दें। अब हम लोग देख लेते हैं कि रंग से कैसे vastu dosh निवारण करें। हम लोग सभी जानते हैं कि वास्तुशास्त्र में रंगों का बड़ा महत्व है। तो क्या होना चाहिए? सफेद, पीला या लाइट ब्राउन सबसे उत्तम रंग है नैऋत्य कोण के में दीवारों के लिए। लेकिन अगर आपको vastu dosh निवारण करना है तो लाइट ब्राउन जो कि पृथ्वी का कलर है, दक्षिण पश्चिम रसोई घर के vastu dosh निवारण के लिए बहुत ही जरूरी है। kitchen स्लैब का ग्रेनाइट मैंने जैसा बताया पीला होना चाहिए। सामान स्टोरेज रैक का रंग आप पीला रख सकते हैं। क्या नहीं होना चाहिए? आसमानी नीला, स्काई ब्लू, पानी का रंग इस्तेमाल ना करें, ये ऊर्जा अग्नि को खत्म कर देता है, यानी कि पानी और आग एक दूसरे की दुश्मन है, तो ये रंग तो आपको कभी इस्तेमाल नहीं करना चाहिए। कभी भी डार्क रंग, काला रंग इस्तेमाल नहीं करना चाहिए। हर जगह एक सा रंग ना हो, जैसे ब्राउन कलर का आपने दीवारों में रंग लगा लिया तो छत आप सफेद का कर सकते हैं, kitchen का स्लैब आप पीला कर सकते हैं, स्टोरेज जो है हर जगह जो स्टोरेज है वो आप पीले रंग का बना सकते हैं। तो एक सा रंग नहीं रखना चाहिए, अलग अलग ब्राउन हो गया, सफेद हो गया, पीला हो गया, ये तीनों मिक्स करके बनाइए, आपका सारा vastu dosh खत्म हो जाएगा। अब हम लोग देख लेते हैं कि स्टोन से या पत्थर से और बाजार में जो ग्लोब मिलता है उससे कैसे vastu dosh निवारण करें। ये हमारा kitchen है जिसमें ऊपर उत्तर है, नीचे दक्षिण है, राइट हैंड पर पूरब है और लेफ्ट हैंड पर पश्चिम है। चूंकि ये पृथ्वी का स्थान है, भारी तत्व है, तो सिंबॉलिक आपको कुछ भारी एलिमेंट यहाँ पर रखना पड़ेगा। तो रसोई घर के दक्षिण पश्चिम में ब्राउन टुमलेट स्टोन पत्थर आप रखिए, बाजार में मिलता है या कहीं से लेके आ सकते हैं। ब्राउन कलर का जो है, पृथ्वी कलर का ये जो है पत्थर आप यहाँ रख सकते हैं। बाजार में ग्लोब मिलता है तो आप दक्षिण पश्चिम में एक सिंबॉलिक पृथ्वी का बना हुआ ग्लोब भी रख सकते हैं। और ये दक्षिण पश्चिम में छोटा सा ये नीचे जमीन के पास कोने में आप रख लीजिए। इसको जो है एक बार क्लॉकवाइज या एंटी क्लॉकवाइज घुमा लीजिए रखने से पहले। अब हम लोग देख लेते हैं कि जल बल्ब और झूला से कैसे vastu dosh निवारण करें। दक्षिण पश्चिम का चूंकि ये कॉर्नर है, ये घर के मुखिया का स्थान होना चाहिए, इसलिए मैं ज्यादा से ज्यादा vastu dosh निवारण आपको बता रहा हूं। आपको जो पसंद आए वो आप जरूर करें। तो मैंने हमेशा बताया है कि मान लिया जाए ये हमारा कंस्ट्रक्शन है, पूरा का पूरा प्लॉट है, फ्लैट है, हमारे पास इतना जगह नहीं है कि हम उसमें तोड़ फोड़ करा सके, तो एक छोटा सा जल पात्र लीजिए और घर के उत्तर पूर्व में एक मिट्टी के पात्र में गुलाब जल या इत्र वाला जल रखिए और हर दिन सुबह में ये जल बदलिए, पुराना जल किसी पौधे में डालिए और ताजा गुलाब जल भर लीजिए। ये सौ vastu dosh का एक निवारण है। पर ध्यान रहे कि गुलाब जल आपको ये मिट्टी का पात्र में ही रखना है। फ्लैट के घर के दक्षिण पूर्व में जल तत्व से संबंधित जैसे बाथरूम, बोरिंग कुछ ना हो, क्योंकि आपका जो है kitchen है दक्षिण पश्चिम में, यानी कि आपने दक्षिण पूर्व जो कि आग्नेय कोण है वहां kitchen होना चाहिए, वहां kitchen नहीं है, यानी इसका मतलब कुछ और निर्माण है, तो कोशिश करें यहाँ जल से संबंधित कुछ भी ना हो। अगर यहाँ पर आपका बेडरूम है या बालकनी है या कोई दूसरा रूम है, बच्चों का रूम है, तो एक रेड कलर का बल्ब आप जलाइए जो कि सिंबॉलिक अग्नि को रिप्रेजेंट करता है, और कुछ देर के लिए हो सके तो रात भर ये रेड कलर का, लाल कलर का बल्ब चौबीसों घंटे आप जला सकते हैं। तो इससे आपका अग्नि तत्व आपने यहाँ ले आए, जल तत्व आप यहाँ ले आए, तो आप बैलेंसिंग कर रहे हैं। यहाँ पर आपने ब्राउन कलर का जो है टुमलेट स्टोन लगा दिया तो बैलेंसिंग हो गई, एनर्जी का बैलेंसिंग हो गया, तो आपका vastu dosh निवारण हो जाएगा। घर के दक्षिण पश्चिम में एक झूला लगाइए। अब झूला क्यों लगाएं, इसका मैं आपको साइंटिफिक कारण बताता हूं। यहाँ से जो मैग्नेटिक एनर्जी आ रही है, क्योंकि यहाँ गैस स्टोव है, वो मैग्नेटिक एनर्जी खत्म हो गई, जल गई। झूला एक भारी एलिमेंट भी है, अगर आपके पास जगह है छत पर लगा सकते हैं या अपने गार्डन में लगा सकते हैं। तो झूला बार बार स्विंग होने से क्या होगा कि फिर से मैग्नेटिक एनर्जी जनरेट होने लगेगा और आपकी जो निगेटिव एनर्जी खत्म हो गई थी वो पॉजिटिव एनर्जी में चेंज हो जाएगा। तो बहुत सारे धर्म के मानने वाले कुछ और भी बोलते हैं कि राहु का मुंह खुला हुआ है, केतु का ये है वो है। तो मैं आपको सिर्फ साइंस के व-, की वजह से बता रहा हूँ कि झूला क्यों रखते हैं, क्योंकि फिर से आपका मैग्नेटिक एनर्जी रीस्टोर कर देगा। और झूला किस चीज का लगाए, हो सके तो भारी झूला लगाए, क्योंकि ये, ये एलिमेंट भारी एलिमेंट है। तो ये नैऋत्य कोण के रसोई घर में ये छोटे-छोटा आप उपाय करके vastu dosh निवारण कर सकते हैं। अब हम लोग देख लेते हैं कि और क्या-क्या छोटी-छोटी बातें हम डेली लाइफ में, डेली रूटीन में हम लोग vastu dosh निवारण के लिए कर सकते हैं। तो क्या करना चाहिए? घर के मुखिया को सप्ताह में एक दिन रसोई में जरूर सोना चाहिए। अब या रसोई घर के पास अगर कोई कमरा हो, नैऋत्य कोने के पास कोई कमरा हो, उसमें जरूर सोना चाहिए, क्योंकि नैऋत्य कोना जो है घर के मुखिया के लिए है। तो एक दिन आपको सप्ताह में समय निकाल के वहां जरूर सोना चाहिए। खाना बनाते समय मुख हमेशा पूर्व की ओर हो। कोशिश करें कि kitchen में खिड़की वेंटिलेशन हो, जिससे सनलाइट हवा आ सके। अगर खिड़की वेंटिलेशन कम है तो चिमनी जरूर लगाइए। गैस स्टोव या सिंक अलग-अलग प्लेटफॉर्म पर होना चाहिए। अगर एक ही प्लेटफॉर्म पर है तो उसके बीच में कोई सा दीवार जैसा बना दें। रसोई घर हमेशा साफ सुथरा रखें और नैऋत्य कोण के रसोई घर का vastu dosh निवारण के लिए आप समुद्री नमक से पोछा लगा सकते हैं।
रसोई के उत्तर पूर्व में माता अन्नपूर्णा का फोटो लगाएं। अगर आप धर्म को मानते हैं तो नैऋत्य कोण के vastu dosh निवारण के लिए ये बहुत ही जरूरी है। खाना कभी भी दक्षिण मुख करके नहीं बनाना चाहिए। एक तो नैऋत्य कोने का दक्षिण पश्चिम का kitchen, ऊपर से आप खाना दक्षिण मुखी बना रहे हैं तो जरूर जो है मैग्नेटिक एनर्जी, जो उत्तर से आने वाली मैग्नेटिक एनर्जी है, जो रसोई कर रहा है दक्षिण की तरफ, उसको पीठ पर हिट करेगा, जिससे उसको कमर का दर्द, गर्दन का दर्द और भी बहुत सारी शारीरिक दर्द उत्पन्न होगा और ये लॉन्ग टाइम उसके लिए नुकसानदायक हो जाएगा। पूजा स्थान या किसी अन्य भगवान का फोटो न लगाएं, झाड़ू भी न रखें। घर के मेन गेट से जो है वो आपका जो है गैस स्टोव नहीं दिखना चाहिए। खाना बनाने वाले के ऊपर कोई हेवी बीम ना हो, अगर है तो उस पर फॉल सीलिंग से ढक दीजिए, अदरवाइज खाना बनाने वाले का हमेशा एक टेंशन रहेगा, शारीरिक दर्द रहेगा। kitchen और शौचालय का कॉमन दीवार ना हो, अगर है तो इसका vastu dosh निवारण कर लें। मैं आने वाले वीडियो में ये जरूर बताऊंगा कि कैसे kitchen अगर है एक ही कॉमन स्लैब है तो vastu dosh निवारण करें। तो मेरा यह चैनल सब्सक्राइब कर लेंगे तो आपको नोटिफिकेशन आता रहेगा। मकड़ी का जाल या गंदगी या कबाड़ ना हो, कोशिश करें कि आपके kitchen में कभी भी कबाड़ ना हो, पुराना सामान कभी भी जमा ना करें, पुराने बर्तन जमा ना करें, इसको कहीं दूसरे जगह शिफ्ट कर दें। थाली में हाथ नहीं धोना चाहिए और नैऋत्य कोने के kitchen में रात में जूठे बर्तन भी नहीं रखना चाहिए। अब हम लोग देख लेते हैं कि इसके अलावा और क्या कर सकते हैं नेचुरली। भगवान का दिया हुआ हमारे पास एक अद्भुत अनमोल गिफ्ट है जो कि पौधे हैं। तो नैऋत्य कोण में अगर आपके पास जगह है रसोई घर के पास, तो आप कुछ कुछ पौधा लगा सकते हैं, जैसे बेंजामिन ब्लैक फाइकस। ये निगेटिव एनर्जी को अवशोषित करता है, सोखता है और पॉजिटिव एनर्जी में चेंज कर लेता है। Areca palm, jade plant, bamboo plant, peace lily, lily plant, lavender, jasmine, snake plant. तो ये नव प्लांट में से आप चाहें तो कोई एक प्लांट लगाएं या सारे प्लांट लगाएं, आपका vastu dosh निवारण नैऋत्य कोणी का जरूर होगा दोस्तों। तो मेरा ये वीडियो आपको कैसा लगा कमेंट करके बताइए। अच्छा लगा तो लाइक कीजिए, मेरे इस चैनल को सब्सक्राइब कीजिए, अपने दोस्तों, मित्रों, साथियों, संबंधियों के साथ शेयर कीजिए। आपका दिन शुभ हो। बहुत बहुत धन्यवाद।